ओम शांति। पहली सितंबर, आज बाबा की मुरली दो बातों पर विशेष है। तुम्हारे ऊपर, तुम्हारी आत्मा के ऊपर कट चढ़ गई है। कट माना जंक, हिंदी में कट कहते हैं। क्यों चढ़ी? विकारों के कारण। तुम पावन थे, बाबा रोज रोज हमें याद दिलाता है, तुम पावन थे, सतो प्रधान थे, तुम्हारा धर्म देवी देवता धर्म था, तुम बहुत सुखी थे, वहाँ अथाह संपदा थी, गोल्डन स्पून इन माउथ था, अर्थात सोने की दुनिया थी। विकारों में गिरे तो धीरे धीरे ये जंक चढ़ती गई और तुम्हारी कलाएं नीचे उतरती गई, सुख कम होते गए। जगन्नाथ के मंदिर में और उड़ीसा में कई मंदिरों में दिखा है, देवी देवताओं के चित्र गंदे दिखाए, विकारी। तो बहुत मंदिरों में ये बाहर बना दिया है, क्योंकि देवता जब उनका देवत्व खत्म हो गया था, प्रारब्ध खत्म हो गई, तो, तो विकारों में गिर गए थे, भोगी बन गए थे। इसको चित्रित कर दिया गया तो लोगों ने देवताओं को भोगी ही मान लिया। वास्तव में त्रेता के अंत के चित्र हैं। बाबा हमें याद दिलाते हैं, तुम तो संपूर्ण पवित्र, संपूर्ण निर्विकारी थे। कोई कोई सन्यासियों को भी ऐसा मानते हैं, वो बड़ी पुण्य आत्माएं हैं, उनसे कोई पाप नहीं होता, वो तो निर्विकारी हैं। पर पवित्रता तो बहुत बड़ी चीज है। जब तन भी तुम्हारा पवित्र था और आत्मा भी पवित्र थी, तब तुम तुम्हारे कर्म अकर्म होते थे। और जब तुम देहभान में आ गए, विकारों में आ गए, तो तुम्हारे कर्म विकर्म होने लगे। तो बाबा याद दिला रहे हैं। बाबा ने आते ही जैसे बोला ओम शांति, तो कहा तुम बच्चे बोलते ओम शांति तो तुम्हें याद आ जाता है। मैं आत्मा परम धाम में थी, इस देह में पार्ट बजाने आई हूँ, मैं शांत स्वरूप हूँ, सतयुग में आई थी, अनेक जन्म मैंने लिए, अब चौरासी का ये खेल पूरा हुआ, अब मुझे वापस जाना है, तो मुझे पुण्य आत्मा बनकर ही जाना है, पवित्र आत्मा बनकर ही जाना है। तो बाबा कह रहे हैं मैं ही आकर तुम्हें सिखाता हूँ, ये काम महाशत्रु है। भक्ति में सबके चित्र काले बना दिए हैं। श्री कृष्ण को गोरा भी दिखाते हैं, काला भी, राम को भी गोरा काला, और भी देवी देवताओं को तो तुम पूछ सकते हो उनसे, इनको तुमने काला क्यों बनाया? फिर बहुत भबके से तुम्हें समझाना चाहिए, तुम महारथी हो।
तुम्हारे पास संपूर्ण ज्ञान है, योग की ताकत है तुम्हारे अंदर। जितना नंबरवार सबके अंदर योग है, योग की शक्ति है, उतना ही पावरफुल उनका भाषण है। ऐसे महारथियों को भी भाषण के लिए बुलाते हैं। तो बाबा कह रहे हैं तुम उन्हें भबके से समझाओ, बहुत ही उमंग से समझाओ कि कामचिता पर बैठने से ही देवी देवता काले हुए, देवता मनुष्य बने। अब बाबा आया है पवित्र बनाने के लिए। मैं आया हूँ, देखो कितनी मेहनत करता हूँ तुमसे। बच्चों को मेहनत लगती है पवित्र बनने में, कोई कोई गिरते रहते हैं, काम महाशत्रु के अधीन हो जाते हैं। बहुत अच्छे अच्छे बच्चे भी गिर जाते हैं। घरों में गए, स्त्री को देखा, दोनों गिर गए, फिर पछताते हैं, बाबा को लिखते हैं, बाबा हमसे गलती हो गई, तो की कमाई सारी समाप्त हो जाती है। बाबा फिर कहते हैं चढ़ो। बाबा कह रहे हैं कोई तो लिखते भी नहीं है, तो मेहनत तो करनी पड़ेगी इन विषय विकारों को जीतने के लिए। मैं भी तो देखो ब्रह्मा तन में आया हूँ, मेहनत कर रहा हूँ तुम्हारे साथ, तुम्हें पावन बनाने की मेहनत कर रहा हूँ, मैं तुम्हें पढ़ाने आया हूँ, माजून खिला रहा हूँ। जितनी ऊंची पढ़ाई होती है उतना ऊंचा पद मिलता है ना। ये पढ़ाई सबसे ऊंची तुम्हें पढ़ाई जा रही है, इसमें मेहनत करोगे तो तुम विश्व महाराजन बन जाओगे, तुम्हारा पद बहुत ऊंचा हो जाएगा। कई लोग तो ऐसे भी आते हैं, हम नहीं मानते कि भगवान इस ब्रह्मा के तन में आता है, विघ्न डालते रहते हैं। बाबा कह रहे हैं मानो या ना मानो, दैवी स्वराज तो स्थापित होना ही है, किसी के विघ्न डालने से कुछ भी नहीं होगा। तो बाबा आज पवित्र बनने पर बहुत बल दे रहे हैं। मामा की मुरली है आज साथ में, और बड़ी गहरी बातें मामा के महावाक्यों में होती थी। तो पहला प्रश्न किसने पूछा है, पुरुषार्थ बड़ा या प्रारब्ध बड़ी है? तो मामा ने उत्तर दिया, पुरुषार्थ का ही महत्व है। पहला नंबर पुरुषार्थ को कहेंगे, प्रारब्ध तो उसकी परछाई की तरह है। दूसरा प्रश्न किसी ने किया, भगवान ने ये ऊपर चढ़ने का, नीचे उतरने का, पावन बनने का, पतित बनने का खेल क्यों बनाया? क्या भगवान इसको देख देख कर थकता नहीं है? तो मामा उत्तर दे रही कि ये तो खेल है, इसमें बड़ा आनंद आता है। जब तुम साक्षी हो जाओगे और पूरा ज्ञान समझ लोगे तो ये खेल भी समझ में आ जाएगा। सीजन भी तो बदलती है, रात भी दिन में, दिन भी रात में होता है। तो उसने ये भी पूछा, तो हमें चढ़ना है उतरना है तो आप ही चढ़ जाएंगे, हम पुरुषार्थ क्यों करें?
तो मामा कह रही नहीं, ऐसे नहीं होगा। फिर तो तुम ये भी कहोगे खाना तो रोज खाना ही है, हम खाएं क्यों, बनाएं क्यों, फिर मेहनत क्यों करें कमाने की, हमें पास तो होना ही है, फिर पढ़ाई क्यों पढ़ें। नहीं, पुरुषार्थ और प्रारब्ध, कर्म और फल, ये दोनों ही मिलते रहते हैं। और एक और अच्छी बात मामा कह रही है, ये जो ज्ञान बाबा दे रहे हैं ये परम पिता का ज्ञान है, ये सभी धर्म वालों के लिए है। भले ही सबके धर्म ग्रंथ अलग हैं, सबकी मान्यताएं अलग हैं, सबकी फिलोसॉफी भी अलग है, पर ये ईश्वरीय ज्ञान सबके लिए है। कोई भी इसमें योग लगाएगा तो उसको उनके धर्म में उच्च पद अवश्य मिल जाएगा। और कोई मुक्ति चाहता हो तो योग बल से ही उसके विकर्म विनाश होंगे और उनको मुक्ति का अधिकार प्राप्त होगा। इसलिए ये ज्ञान सभी के लिए है। हमें श्रेष्ठ पुरुषार्थ करते चलना है और इन बातों में ठहरना नहीं है कि होना ही है तो हम क्यों करें। इस खेल को अच्छी तरह समझते चलना है। वरदान भी बहुत सुंदर है। सर्व प्राप्तियों के स्टॉक से अपने को पावरफुल बनाओ। तो बाबा कह रहे हैं जिनके पास सर्व प्राप्तियां होती हैं वो पावरफुल हो जाते हैं। ऐसा समय आ रहा है जब लोग ढूंढेंगे कि हमारे सुख शांति के दाता सहारे कहाँ हैं, तो जिनके पास ये सर्व शक्तियों का स्टॉक होगा वो सबको सहारा दे सकेंगे, सुख शांति दे सकेंगे। ऐसे नहीं एक शक्ति है दूसरी नहीं है। हमें सर्व प्राप्तियों और सर्व शक्तियों को अपने अंदर जमा करना है। स्लोगन, मर्यादाओं के कदम पर चलते रहो तो तुम अपनी मंजिल पर पहुंच जाओगे। तो आज हम फिर से बहुत अच्छा अभ्यास करेंगे। मैं परम पवित्र आत्मा हूँ, काम जीत हूँ, फरिश्ता हूँ, मैं पवित्रता का फरिश्ता हूँ और बाबा से पवित्र किरणें मुझ पर पड़ रही हैं। सारा दिन ये अभ्यास करेंगे तो पावर ऑफ प्योरिटी बहुत बढ़ जाएगी। ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.